भारतीय रेलवे आने वाले महीनों में विश्व स्तरीय ट्रेनें शुरू करने के लिए पूरी तरह तैयार है। एक वंदे भारत स्लीपर संस्करण, vande metro और यहां तक कि उन्नत सामान्य और दूसरे थ्री स्तरीय कोचों के साथ एक नई ट्रेन भी चलने के लिए तैयार है। टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए एक इंटरव्यू में ICF Chennai के महाप्रबंधक बीजी माल्या ने आगामी परियोजनाओं के बारे में बात की और बताया कि कैसे वंदे भारत स्लीपर ट्रेन राजधानी एक्सप्रेस से बेहतर होगी। बता दें कि 1985 बैच के आईआरएसआई अधिकारी बीजी माल्या तीन दशकों से अधिक समय से रेलवे सेवा में हैं। स्लीपर वंदे भारत परियोजना के बारे में बात करते हुए उन्होंने बताया कि कार बॉडी डिजाइन पर काम चल रहा है, इंटीरियर के लुक को अंतिम रूप दिया जा रहा है। उन्होंने आगे बताया कि चालू वित्त वर्ष में एक प्रोटोटाइप 16 कार ट्रेन शुरू करने का लक्ष्य रखा गया है। इसके बाद अगले वित्तीय वर्षों में और अधिक ट्रेनें चलाई जाएंगी। बीजी माल्या ने आगे बताया कि यह स्लीपर राजधानी ट्रेनों भी बेहतर होंगी। सुविधाओं के बारे में बात करते हुए उन्होंने बताया कि इसमें ऑन बोर्ड Wi-Fi और इंफोटेनमेंट, उच्च सौंदर्य मानक और एर्गोनॉमिक रूप से डिजाइन किए गए सॉफ्ट लाइट के साथ इंटीरियर डिजाइन किया गया है। इसमें सार्वजनिक संबोधन और यात्री सूचना प्रणाली और धुआं और आग को पता लगाने वाले डिवाइस जैसी सुविधाएं शामिल हैं। उन्होंने आगे बताया कि इसमें डिजिटल गंतव्य बोर्ड, केंद्रीकृत कोच निगरानी प्रणाली, आपातकालीन टॉकबैक यूनिट और ट्रेन टक्कर बचाव प्रणाली, कवच जैसी सुविधाएं भी शामिल है। बीजी माल्या ने आगे बताया कि चालू वर्ष में chair car संस्करण की कुल 75 ट्रेनें शुरू करने का लक्ष्य है। ICF Chennai के डीजी ने आगे कहा, इस परियोजना का मुख्य सीख यह है कि फोर्ज्ड व्हील और एक्सल और इंटीग्रेटेड सर्किट के लिए देश के भीतर पर्याप्त क्षमता बनाने की आवश्यकता है। इन दोनों चीजों के लिए रेल मंत्रालय पहले से ही एक्शन में है। पहियों के लिए रामकृष्ण फोर्जिंग्स और titagarh wagons को इस साल जून में 20 वर्षों में लगभग 15 लाख पहियों का अनुबंध दिया गया है। उन्होंने आगे कहा कि यह ट्रेन 22 डिब्बों वाली ट्रेन होगी, जिसमें 12 नॉन एसी स्लीपर कारें, 8 जनरल सेकंड क्लास कारें और 2 लगेज कम गार्ड वैन होंगी। इन कोचों का निर्माण ICF ई में किया जाएगा। इन ट्रेनों में बेहतर सुरक्षा और यात्री सुविधाओं के लिए गैंगवे, अर्धस्थायी कपलर्स, गंतव्य बोर्ड और बेहतर आंतरिक सज्जा होगी। इस ट्रेन को चालू वर्ष में शुरू करने का लक्ष्य है।
रेलवे के संबंध में ऐसी और बेहतर जानकारियों के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, जिसे सबसे पहले जानकारी आप तक पहुंच सके।